नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel Reading Lovers पर। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और साथ में बेल वाले आइकॉन को दबाना न भूलें, जिससे आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो दोस्तों, आज शुरू करने वाले हैं हम हरियाणा करंट अफेयर में फरवरी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। दोस्तों, अगर आप, आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि आपको हमारे क्वेश्चन कैसे लगे हैं। और दोस्तों, इसकी जो PDF है आप हमारे telegram group से प्राप्त कर सकते हैं। वहाँ पर जो आप Reading Lovers सर्च कीजिएगा तो आपको वहाँ पर सभी जो वीडियो हैं वो आपको मिल जाएंगी। तो दोस्तों, अंत तक बने रहिएगा। तो चलो आइए शुरू करते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन आज का। ई गवर्नेंस के तहत नागरिक केंद्रित सेवाओं की समय बाद डिलीवरी करने पर भारत सरकार ने हरियाणा राज्य को किस अवार्ड से सम्मानित किया है? तो आंसर हमारा गोल्डन अवार्ड से। तो भारत सरकार के केंद्रीय प्रशासनिक सुधार एवं लोक शिकायत विभाग के द्वारा मुंबई में आयोजित किए गए तेईसवें राष्ट्रीय पुरस्कार समारोह में यह अवार्ड जो है मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल खट्टर के सुशासन सहयोगी के प्रोजेक्ट डॉक्टर राकेश गुप्ता ने जो है प्राप्त किया है। नेक्स्ट हमारा, इस वर्ष के बारहवें सरस मेले का जो उद्घाटन है ये किसने किया? तो हरियाणा के पर्यटन एवं शिक्षा मंत्री कौन है? श्री कंवरपाल, कंवरपाल गुर्जर जी ने जो है इस बार के बारहवें सरस मेले का जो है उद्घाटन किया है। तो आपको ये भी याद रखना है कि ये जो सरस मेला जो लगा हुआ है ये कहाँ पर लगा है? तो ये यमुनानगर में लगा था। और ये कौन से नंबर का है? तो ये बारहवें नंबर का है। और इसका जो उद्घाटन है शिक्षा मंत्री कंवरपाल जी ने किया है। तो हमारे जो शिक्षा मंत्री कौन है? श्री कंवरपाल जी है। और पर्यटन मंत्री ये भी श्री जी कंवरपाल जी हैं। तो आपको जो है इस तरीके से जो है सभी प्रकार से याद रखना है, क्योंकि एग्ज़ाम में जो है कहीं से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो आपको जो है अच्छे से याद करने हैं। नेक्स्ट है हमारा, मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल के द्वारा हरियाणा के किस जिले में विश्व का सबसे बड़ा गुरु रविदास मंदिर बनाने की घोषणा की गई है?
तो आंसर हमारा कुरुक्षेत्र की पावन धारा पर, अर्थात कुरुक्षेत्र में। कुरुक्षेत्र की जो पावन धारा है, इसमें इससे जो है समाज को उनकी शिक्षाओं को और अधिक जो है समझने में सहायता मिलेगी। तो श्री जो मनोहर लाल खट्टर जी है, इन्होंने जो है विश्व का सबसे बड़ा गुरु रविदास मंदिर जो है कुरुक्षेत्र में बनाने की घोषणा की है और इससे जो है समाज को उनकी शिक्षाओं के बारे में जो है अधिक से अधिक पता लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने वायु प्रदूषण को रोकने व नियंत्रित करने के उद्देश्य से किस पुस्तक का विमोचन किया? तो आंसर है हमारा द एयर एक्ट 1981। यह पुस्तक जो है Haryana real estate regulatory authority Gurugram के चेयरमैन डॉक्टर के के खंडेलवाल व नगर एवं आयोजन विभाग के प्रधान सचिव श्री अपूर्व कुमार सिंह के द्वारा लिखी गई है। तो हरियाणा के जो मुख्यमंत्री है मनोहर लाल जी, उन्होंने वायु प्रदूषण को रोकने, उन्होंने जो है वायु प्रदूषण को रोकने व नियंत्रित करने के उद्देश्य से जो है पुस्तक, उस किताब का नाम आपको याद रखना है द एयर एक्ट उन्नीस सौ इक्यासी। ये किस लिए है? वायु प्रदूषण को रोकने के लिए। तो द एयर एक्ट उन्नीस सौ इक्यासी जो पुस्तक का विमोचन किया गया है। नेक्स्ट है हमारा, हरियाणा विधानसभा की संपूर्ण जानकारी के लिए उत्तर प्रदेश की तर्ज पर कौन सा सॉफ्टवेयर बनाया जाएगा? तो यह बनाया जाएगा सर्च इंजन सॉफ्टवेयर, जिससे हरियाणा बनने से लेकर अर्थात एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को जो है हरियाणा की स्थापना हुई थी, तब से लेकर आज तक की हर जानकारी जो है इससे इंटरनेट पर उपलब्ध होगी, जिसके माध्यम से हरियाणा विधानसभा जो है पिछले चौवन पिछले जो है चौवन वर्षों की संपूर्ण जानकारी लोगों को उपलब्ध कराएगी, जिससे मुंबई पुणे की एक सॉफ्टवेयर कंपनी ने जा गत दिवस विधानसभा अध्यक्ष श्री ज्ञान चंद गुप्ता के समक्ष एक जो इसको डेमो प्रस्तुत किया। तो आपने ये भी याद रखना है कि विधानसभा अध्यक्ष कौन है? श्री ज्ञानचंद गुप्ता जी है। और किसकी तर्ज पर आए? तो ये उत्तर प्रदेश की तर्ज पर है। उस जो सॉफ्टवेयर का क्या नाम है? तो ये सर्च इंजन है सॉफ्टवेयर। और इसमें जो है चौवन वर्षों की जो है संपूर्ण जानकारी होगी।
तो नेक्स्ट है हमारा हरियाणा के किस जिले में दो दिवसीय राज्य स्तरीय विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन किया गया? तो उच्चतर शिक्षा विभाग व जींद जिला प्रशासन के सहयोग से जो है ये किया गया है। तो हरियाणा के जिले में जो है दो दिवसीय राज्य स्तरीय विज्ञान प्रदर्शनी का जो है आयोजन किया गया और ये जो है आयोजन उच्चतर शिक्षा विभाग जींद जिला प्रशासन के सहयोग से किया गया है। नेक्स्ट है हमारा हरियाणा के कृषि एवं पशुपालन मंत्री श्री जयप्रकाश दलाल ने कहा कि भिवानी जिले के लोहारू विधानसभा क्षेत्र में फल फूल सब्जी उत्पादन व संरक्षण के लिए कौन सा केंद्र बनाने की जो है घोषणा की गई है। तो फर्स्ट में जो आपने ये क्वेश्चन याद रखना है कि हरियाणा के कृषि एवं पशुपालन मंत्री कौन है, तो यह है श्री जयप्रकाश दलाल जी। और उन्होंने भिवानी जिले के लोहारू विधानसभा में जो है क्षेत्र में फल फूल सब्जी उत्पादन व संरक्षण के लिए कौन सा केंद्र बनाने की घोषणा की है? तो उन्होंने जो है सौ एकड़ भूमि में बागवानी उत्कृष्टता केंद्र बनाने की, जिसमें जो है फल फूल सब्जी उत्पादन व संरक्षण के लिए किसानों को प्रशिक्षण दिया जाएगा, इसकी जो है उन्होंने उद्घोषणा की है ताकि वहाँ पर जो है अधिक से अधिक जो है प्रशिक्षण मिल सके। नेक्स्ट है हमारा हरियाणा के शिक्षा मंत्री श्री कंवरपाल गुर्जर जी ने Mahatma Gandhi State Institute of Public Administration Punjab में आयोजित समारोह में किस पुस्तक का विमोचन किया? तो उन्होंने किया है जीरो इन्वेस्टमेंट। चार फरवरी को जो है इसका विमोचन किया है। और इस पुस्तक में जो हरियाणा के सरकारी स्कूलों में सेवारत अर्थात जो सरकारी स्कूलों में जो टीचर लगे हुए हैं उनके द्वारा अपने अपने स्कूलों में शुरू किए गए खास कार्यों के जो आइडिया संकलित हैं। तो जो जीरो इन्वेस्टमेंट जो ये पुस्तक है इसमें जो है अध्यापकों के द्वारा जो अपने अपने स्कूलों में जो खास कार्य किए गए हैं उसके आइडिया जो है इसमें संकलित हैं। नेक्स्ट है हमारा हरियाणा के मुख्यमंत्री श्री मनोहर लाल ने राज्य में किस नीति को फ्रेम करते हुए तिब्बती शरणार्थियों के बच्चों को दी जाने वाली सुविधाओं को मंजूरी दे दिया है? तो ये है तिब्बती पुनर्वास नीति। तो श्री जो मनोहर लाल जी हैं इन्होंने जो राज्य में किस नीति को अर्थात फ्रेम करते हुए तिब्बती शरणार्थियों के बच्चों को दी जाने वाली सुविधा की मंजूरी दी है? तो ये दी है तिब्बती पुनर्वास नीति। नेक्स्ट हमारा हरियाणा को प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना के सफल क्रियान्वयन के लिए केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री के द्वारा कौन सा पुरस्कार मिला है? महिला एवं बाल विकास मंत्री हमारी कौन है? तो ये कमलेश ढांडा जी हैं। तो उनको जो है इसमें कौन सा पुरस्कार मिला है? तो उनको मिला है तृतीय पुरस्कार।
नेक्स्ट हमारा अड़तीसवीं अखिल भारतीय पुलिस घुड़सवारी प्रतियोगिता और माउंटेड पुलिस ड्यूटी मीट का आयोजन कहाँ किया गया है? तो यह किया गया है पाँच फरवरी 2020 को। कहाँ पर? पुलिस परिसर बॉन्ड सी गुरुग्राम में। तो अड़तीसवीं अखिल भारतीय पुलिस घुड़सवारी प्रतियोगिता और माउंटेड पुलिस ड्यूटी मीट का जो आयोजन है ये पाँच फरवरी 2020 को पुलिस परिसर भोंड सी गुरुग्राम में किया गया है। दोस्तों, अगर आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लग रहे हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा कि आपको हमारे क्वेश्चन कैसे लगे हैं। तो चलो आइए शुरू करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हरियाणा सरकार ने हरियाणा विमुक्त घुमंतु जाति विकास बोर्ड के एडवाइज़र के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो ये किया है श्री दल सिंह मल्लाह को। तो हरियाणा सरकार ने विमुक्त जो घुमंतु जाति होती है उसके विकास बोर्ड के एडवाइज़र के रूप में जो है श्री दल सिंह मल्लाह को नियुक्त किया है। नेक्स्ट हमारा चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेले का आयोजन कब से कब तक किया गया? दोस्तों, आपको एक तो याद रखना है कि आपकी बार जो सूरजकुंड जो क्राफ्ट मेला था ये कौन से नंबर का था? तो ये था चौंतीसवें नंबर का। और इसका मेले का जो आयोजन जो है कब से कब तक किया गया? तो ये किया गया है एक फरवरी से सोलह फरवरी तक। तो अब की बार जो सूरजकुंड क्राफ्ट मेला था ये चौंतीसवें नंबर का था और इसका जो आयोजन है एक फरवरी से सोलह फरवरी तक किया गया। नेक्स्ट है हमारा चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेले का जो उद्घाटन है ये किसने किया? तो ये किया है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने और हरियाणा के जो राज्यपाल है सत्यदेव नारायण आर्य, उन्होंने जो है इसकी अध्यक्षता की। तो ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और इसकी एग्ज़ाम में आने की संभावना अधिक है। तो इस क्वेश्चन को आपने अच्छे से याद करना है कि चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेले का उद्घाटन किसने किया? तो ये किया राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने और इनके साथ जो है राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य ने जो है इस समारोह की अध्यक्षता की। और ये जो है कब से कब तक चला? ये जो है एक फरवरी से सोलह फरवरी तक जो है ये चला है। नेक्स्ट हमारा चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेले का जो सहयोगी देश है कौन रहा है? तो ये रहा है उज्बेकिस्तान। चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड जो क्राफ्ट मेला था इसका जो सहयोगी राष्ट्र था ये था उज्बेकिस्तान। नेक्स्ट हमारा चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड क्राफ्ट मेले का थीम स्टेट।
इसका जो थीम स्टेट है ये कौन है? तो ये था हिमाचल प्रदेश। चौंतीसवां जो अंतर्राष्ट्रीय सूरजकुंड जो क्राफ्ट मेला है, इसका थीम स्टेट कौन रहा है? तो रहा हिमाचल प्रदेश, सहयोगी राष्ट्र उज्बेकिस्तान। और इसका उद्घाटन जब ये राज्यपाल जो मुख्यमंत्री है और राज्यपाल, इन दोनों ने या वहाँ पर सहयोग किया है। और एक से एक फरवरी से सोलह फरवरी तक जो इसका ये जो सूरजकुंड क्राफ्ट मेला ये चला है। तो नेक्स्ट है हमारा चौंतीसवें अंतर्राष्ट्रीय सूरज कुंड क्राफ्ट मेले में लगभग कितने देशों ने इसमें भाग लिया? तो इसमें भाग लिया है चालीस देशों ने। तो चौंतीसवां जो अंतर्राष्ट्रीय सूरज कुंड क्राफ्ट मेला इसमें चालीस देशों ने भाग लिया है। नेक्स्ट हमारा विंटर व समर दोनों सीजन में माउंट एल्ब्रूस को फतेह करने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो यह है विंटर और समर, गर्मी और सर्दी दोनों मौसमों में माउंट एल्ब्रूस की जो चोटी है उसे फतेह करने वाली पहली भारतीय, तो ये बनी है रो, रोहतास खिलेरी। नेक्स्ट है हमारा ओडीएफ के तहत सर्वश्रेष्ठ कार्य करने पर हरियाणा के किस जिले को स्वच्छता दर्पण अवार्ड मिला है? तो स्वच्छता दर्पण में अवार्ड मिला है पानीपत को। ओडीएफ होती है जो खुले में शौच मुक्त होती है, तो खुले में शौच मुक्त के तहत सर्वश्रेष्ठ कार्य करने पर हरियाणा के जो पानीपत जिला जिला है इसको जो है स्वच्छता दर्पण अवार्ड मिला है। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे हरियाणा करंट अफेयर फरवरी से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। दोस्तों अगर आपको हमारे क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुपों में शेयर करें। धन्यवाद।